कि हैं ऐप लोग आज मैं डूर्मेट बनाना बताऊंगे आप लोगों को जो की बहुत ऐजी तरीका से बनाएंगे हम लोग और जो कलर आपको पसंद है उसके हिसाब से आप कलर ले सकते हैं ये दो कलर में बनेगा और चौकोर सेप में बनेगा तो इसके लिए हमने 10 फंदे लिए हैं कि स्टार्टिंग से हमने यहां से बनाया है इसको हमने यहां से इसको स्टार्ट किया है यहां से स्टार्ट किया बनाते विए जब इसको जाएंगे तो अपने आप ऑटोमेटिक आपका घूमते जाएगा चोकोर सेफ में होते जाएगा तो इसलिए हम आप लोगों को यह आज डिजाइन बनाना बताएंगे अब देखिए आपके सामने जब बनाएंगे इसका कैसे सेफ घूम जाएगा हमने इसमें 20 फंदे लिए हैं 10 फंदे मेरूं से लिए हैं 10 फंदे अपनी क्रीम कलर से लिए हैं अगर आप इसे बड़ा बनाना चाहते हैं तो जाएंगे सक्नार ले सकते हैं इसमें संपंदे लेने हैं बराबर बराबर दोनों साइड में और को मैं और इसे भी बड़ा राबनाना चाहते हैं तो भी मेस बसंदे के लिए और भी बड़ा बन जाएगा तो 我們 द wooden स्विल इसको शुरू किये हैं इसको करने हम क्रीम कलर कर तो कि Rosa कहां प्लाई पर तो पहला प्सक्राया विज़ों कि विछनी तरह से पहले साथ हूं यह पाद है यह जो भारे दो सबैक thacker लेंगे कि अलिग। यह एक प्लनाई करना है कि युश्ण हो कर लेंगे। इस तरह से यह देखिए इस फंदे को हमने बना लिया है अब बनाने के बाद में अभी इस फंदे को जब बनाएंगे इस तरह से हम धागे को फेर के इस धागे को हम लगाएंगे मैरों कलर वाला जो हमारा उन है इसको भी हम पूरी सलाई बनाएंगे अभी लाश्ट में आएंगे फिर आपको बताएंगे यह हमारे एक फंदे बच्चे हैं एक फंदे को हम छोड़ देंगे बुनाई नहीं करेंगे यही से हम टर्न हो जाएंगे जो यह सलाई है इसको हम पूरा बुनाई कर लेंगे जो जीस ँवाफ में साढ़ी हो चुन्सका किसी से भी आप इसको बना सकते हैं फिर इस धागे को मागे कर लेंगे और इसको इसी धागे से हम बुने लेंगे इसको हमने बुन लिया और जब उल्टा से लाई जाएंगे तो उल्टा से लाई में क्रीम कलर को क्रीम कलर से बनाएंगे और यहां पर आएंगे तो फिर एक धागा हम फंदा हम छोड़ देंगे तो मैं बुन के दिखाते हूं यहां तक इस तरसे जब धागा फिर लेंगे यहां पर और फिर के इसको बना लेंगे पली सलाई में हमने एक फंदा छोड़ देंगे फिर धागे को आगे की तरफ कर लेंगे और फिर इसी तरह से हम इसको कंटिनी वुत बनाएंगे इसमें हमें क्रीम कलर वाले में कुछ भी नहीं करना है 10 पंदे का 10 पंदे उपर तक हमें 10 सलाई तक बनाएंगे यहां और यह वाला हमारा जो है इसमें एक फंदा छोड़ते छोड़ते यह हमारा एक फंदा लाश्ट में आ करके हम जब बचे का फिर हम आपको बताएंगे किसे हमें कैसे बनाना है हमने इसको यहां तक बना लिया है यह देखिए एक फंदा छोड़ते छोड़ते इस तरह का हमारा यहां आजाएगा और यह हम दस सलाई को कंटेन्यू बुनाई करना है देखिए हम काउंट भी कर लेते हैं एक दो तेंग चार पांच छे साथ आठ नौ दस दस सलाई हमारा यह बन के कंप्लीट है अब जब इधर आएंगे उल्टे साइड में सलाई के लिए आप जैसा उन रहेगा डबल रहेगा तब मुटा सलाई लेंगे पतला उन रहेगा तब पतला सलाई लेंगे उन के हिसाब से कपड़े के हिसाब से आप सलाई यूज करेंगे अगर साड़ी से बनाएंगे तब छे नंबर की विए सलाई यूज करेंगे यहां पर हमें मेरूम कलर लगाना है हमें यहां पर मेरूम कलर लगाना था तो मेरूम कलर लगाएंगे तो मेरूम कलर देखिए हमें कैसे बुनाई करना है यह भी हम बता देते हैं आपको यह पूरा सलाई हम continue बुनाई करेंगे अभी यहां तक इसके बाद देखिए हमने 10 फंदे बुनाई किये अब यहां से हम turn हो जाएंगे इस तरह से turn होके इस तरह को आगे के तरफ हम सलाई लेंगे यहां से हम लोट जाएंगे और पूरा सलाई यहां से लेकर करके यहां तक हम इस तरह से उल्टा बना करके complete करेंगे एक सलाई इसको हम यहां तक कर लेते हैं फिर आगे बताएंगे आपको यहां से यहां तक हमने इसको बुनाई कर लिया अब फिर इसको हम एक सलाई अभी कहां तक उल्टा बनाएंगे तो आपको बता रहा है यहां पर देखिए अब हमारा दस पंदे हैं, दस पंदे में एक फंदे को हम यह छोड़ देंगे एक दो तेंग चार पांच छे साथ आठ नो दस ये दस फंदे इसमे के है आई इसमे का जो दस फंदा है ये हमारा ये फंदा था ये मिला करके हमारा दस फंदा हो जा रहा था तो एक फंदे को हम छोड़ देंगे अब जैसे इसको हमने बनाया था वैसे इसको बनाना इसको हमें कुछ भी नहीं करना है तो इस तरह से हम इसको फिर यहां से बैक हो जाएंगे पूरी सलाई को हम उल्टा ही उल्टा बनाएंगे हमें सीधा के साइड से इसमें इधर से बुनाई करना है इधर से फंदा घटाते जाना है एक फंदा छोड़ करके हमें इधर आना है इसी तरह से कंटेनियो बस इतना ही 10 फंदा है इसको ही इमें बुनाई करना है तो हम पहले बुनाई कर लेते हैं इसको इस तरह से देखिए हमने इसको complete कर लिया है अगर कहीं भी problem हो तो आप इसको अच्छी तरह से देख लेंगे और समझ लेंगे तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगी इसको चाहें तो आप दो color में भी बना सकते हैं जैसे कि यहां पर हमने यह color लगा दिया है तो इस मैरूं color ही लगाना है इधर पहला फंदा हम उतार लेंगे उतार के इधर हम एग फंदा इसको बुनाई कर लेंगे करके फिर हम वैक हो जाएंगे फिर इस फंदे को हम बुनाई करेंगे इस तरह से इसको हम बुन लेंगे बुनके फिर इधर आ जाएंगे पर फंदा उतार लेंगे कैसे भुनाई करना है इसको बोलेंगे अब यहाँ पर हमारा गयव हो जाता है तो आज़र से एक फंदा उठार लेंगे और इस फंदे को एक साथ हमें बुनाई इसलिए करना है कि यहां पर हमारा जाली ना छूटे और एक साथ नहीं बुनेंगे तो इसलिए हमको दोनों फंदे को एक साथ बुनाई करना है और फिर हम इसको बैक हो जाएंगे बैक होने के बाद में इसको पूरा हम बुनाई कर दे यह सुँ आद देखियू जो कोना निकल जा रहा है यहां से अपने पम रहें चोकुर इंस आधि अग्र बड़ा बनाना है तो बचलैरे टले लेंगे फिर यहां पर इक भड़ा लेंगे ज्वादा अभी ऐत लागे मैं नद्स सकते हैं फिर इसको हम टर्न हो जाएंगे, यह देखिए हमारे चोकुर सेप में यहाँ से यह आने लग गया, इस तरह से हमारे यह चोकुर सेप आ जाएगा, जैसे यहाँ तक हमने आपको बताया है, वैसे यहाँ तक इसको हम कम्पलीट कर लेते हैं, इसके आगे फिर मेम आपको बताएंगे कि हमें कैसे बनाना है, हमने इसको यहाँ तक बना करके कम्पलीट कर लिया है, देखिए हमने यह आपको जहां से भी बनाने को शुरू किया था, उसके बाद कैसे हमारा यह सिफ अपने आप घूम जा रहा है, तो यहाँ पर मैं आपको तो मैं बता दू कि इसमें हमें क्रीम कलर लगाया है तो यहां पर कौन सा कलर लगाना है क्योंकि इधर में महरूम है तो हमें यह ध्यान रखने कि जो कलर हमने इधर लगा है यही कलर अब इसमें जोइंट करना है यह क्योंकि हमरा बनके कंप्लीट है यह अधूरा है तो इसमे पहला वाला हम इस तरह से क्रिम कलर लगाएंगे तो क्रिम कलर से हम पूरे सलाई को कम्पलीट कर लेंगे ये दस फंदे हमने बुनाई कर लिए हैं देखिए दो चार छे आठ दस अधर भी हमारा दस फंदा है है दो चार छे आठ दस इधर हमें मैरूम ही लगाना है क्योंकि अब भी हमने इसको हाफ पीस बनाया है इसको पूरा कम्प्लीट करना है इसको इस तरह से बढ़ाएंगे इस को इस तरह से बढ़ाएंगे आप खाली इस वाले डब्बे को हमें बनाना है और जो यह हमारे क्रेम कलर है क्रेम कलर से क्रेम कलर को बना देंगे इसमें फिर से हमें वही चीज बनाना है जो कि हम फिछे वाली स्लाइ इससे बणाते आ रहे हैं यहां तक हम ने इसको बना करके आपको बता दिया है धिर से वहीं पर पहुंच गए जहां से कि हमने आपको बत् где- pronomal को पूरा खरेंगे Mes completely इधर बढ़ते जाएंगे एक एक फंदा इसके साथ में उठाते जाएंगे जैसे कि आमने आपको इसमें बताया था इसी तरह से इसको कम्प्लीट कर लेते हैं और कोई भी कोर्नर के पास आपको जब भी टर्न होना होगा तो कोई भी करने की जुरुत नहीं है जो हमने आपको बना करके बताया और दिखाया अगर आपको कोई भी प्रोब्लम इसमें होती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और बढ़ा बनाना है तो आप उसके लिए फंदा ज्यादा डाल सकते हैं तो मैं आपको पूरा बना के दिखा रही हूँ हमने इसको यहां तक बना लिया है और हमारा यह बन के कंप्लीट है अब हमें देखिए बंद करना है इसको तो डबल फंदा करके हम बंद कर देंगे यह बंद करना बताते हैं दो फंदा एक साथ हम बुन देंगे फिर इस फंदे को इस पर ले लेंगे जो जिस कलर से है उसी कलर से हमें इसको बंद करना है फिर दो फंदा एक साथ ले लेंगे बुनाई कर लेंगे इसको इस पर रख करके बंद कर लेंगे इसी तरह से इस धागी को इस कलर से करेंगे इस करने करें अब देखे आप इसको सिल्हाय करना है pub ,कू THEY करेंगे शिराय करके मैं आपको दिखा रहे हूं अब रहे लिए कंप्लीट्य हो गया यह हमारा बनके और कितना इप्यार रहा कितना सृंदर बन गया है यह देखिए यह हमारा मीडियम है छोटा साइज है अब बड़ा बनाने के लिए से ज्यादा फंदा ले लिजेगा इसके बीच में हम इस तरह से कुछ पॉंपम लगा सकते हैं यहाथ से भी बना करके लगा सकते हैं इसको हमसिल देंगे सिल के बनके हमारा यह कंप्लेट हो जा